आपकी english speaking practice के लिए मैं लेकर आई हूं आपके लिए eleven most common questions and their answers. Guys, most common question कहने का ये मेरा मतलब है कि ज़्यादातर यही सवाल लोगों से पूछे जाते हैं और यहीं आप मात खा जाते हैं। देखिए, अगर आपको english बोलना है तो दो चीज़ें तो आपको आनी आनी चाहिए, पहला सवाल पूछना और दूसरा अगर कोई आपसे सवाल पूछे तो जवाब देना। तो आज जो मैं आपके लिए इलेवन questions लेकर आई हूँ उनके मैंने कई सारे आंसर्स बनाए हैं जो आपके अकॉर्डिंग हो, मतलब आपको सूट करे आप उसी को तो चुनेंगे ना। आप अगर डॉक्टर हैं तो ये तो नहीं बोल सकते I am a teacher. इसलिए मैंने सब कुछ बताया कि कैसे करना है। बस आप वीडियो में एंड तक बने रहें, सब कुछ मुझ पर छोड़ दें, english सिखाना मेरा काम है। Let's begin. Hey guys, my name is Kanchan, you are watching me on English Connection. Guys, सबसे पहला सवाल है आप क्या करते हैं, सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है। तो अगर आपको पूछना हो तो आप इस तरीके से पूछेंगे what do you do. इसका मतलब what is your job, मतलब आप क्या करते हैं, आपका काम क्या है। तो इनके जवाब देखिए मैंने कई सारे बना रखे हैं। अगर आप काम नहीं करते तो कैसे जवाब दें, अगर आप जॉब ढूंढ रहे हैं तो कैसे जवाब दें, क्योंकि वो ट्रिकी हो जाता है ना। तो आप जॉब कर रहे हैं और ना ही ऐसा है कि आप कुछ भी नहीं करते, आप कोशिश कर रहे हैं ना, जॉब ढूंढ रहे हैं तो कैसे बोलें। तो देखिए गाइज, अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप सिंपली ये बोल दीजिए I am a student, मैं एक विद्यार्थी हूँ, ठीक है। और अगर आप कुछ भी नहीं करते तो अगर आप बोलते हैं I am unemployed, चलता ये भी है, बट अपने आप को बेरोजगार बोलने में किसी को अच्छा नहीं लगता। तो I am sure आप I am unemployed नहीं बोलना चाहेंगे। इसका मतलब होता है I do not have a job, मेरे पास कोई जॉब नहीं है, मैं बेरोजगार हूँ। इसकी जगह आप बोलिए I am between jobs. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही काम का है आपके लिए। अगर आप जॉब ढूंढ रहे हैं तो आप यही बोलिए I am between jobs. इसका मतलब you are not working, आप अभी काम नहीं कर रहे हैं, but you are looking for a new job, लेकिन आप एक नई जॉब ढूंढ रहे हैं। So you are between jobs. तो क्या बोलेंगे आप, I am between jobs. Clear. अगला है I am a stay at home mom. इसका क्या मतलब होता है? जैसा कि नाम बता रहा है कि घर पर रहने वाले और मॉम जो घर पर रहकर अपने बच्चों का ध्यान रखती है। हस्बैंड कमाता है बट वाइफ बच्चों को बड़ा कर रही है, तो वो बोल सकती है I am a stay at home mom, जिसे आप कहते हैं I am a home maker. लेकिन होम मेकर वो भी हो सकता है जो पेरेंट नहीं है, मतलब माता या पिता में से कोई नहीं है। बट अगर आप बच्चे संभालते हैं तो आप बोल सकते हैं I am a stay at home mom और I am a stay at home father. अगर पिता है जो कि घर पर रहता है और पत्नी कमाने जाती है तो वो भी बोल सकता है I am a stay at home father. It means I don't have a job because I stay home to raise my children. मैं अपने बच्चों को बड़ा करने के लिए जॉब नहीं करती। I work from home. अगर आप घर से काम करते हैं, अलग से किसी ऑफिस में नहीं जाते, कोई आपका बिजनेस नहीं है, अलग से आप घर से काम करते हैं तो बोलेंगे I work from home.
अब यहाँ देखिए I am अ, अगर आप कुछ करते हैं, ये सिंपल जवाब है इसलिए मैंने लास्ट में रखा है, I am अ और फिर आप जोड़ेंगे। याद रखिएगा इसे आपको जोड़ना ही है। अ आप तब बोलेंगे जब ये कॉन्सोनेंट साउंड से शुरू होगा। टीचर, ड्राइवर, बिजनेसमैन है अगर आप, तो आप बिजनेसमैन बोल दीजिए। और अगर मान लीजिए आप इंस्पेक्टर हैं तो आप एक ही जगह पर एन यूज़ करेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। So I am an inspector. या फिर आप बोल सकते हैं I work at, फिर अ स्कूल, अ बैंक और अ कंपनी, जहाँ भी आप काम करते हैं, मतलब मैं यहाँ काम करता हूँ, I work at a company, मैं एक कंपनी में काम करता हूँ। तो क्लियर, जो भी जवाब आपके लिए सूटेबल है आप उसको चुन लें। अगला सवाल है क्या आपकी शादी हो गई है? ये ट्रिकी होता है, इसका जवाब कैसे दें, इसको पूछेंगे आप कैसे, पहले ये समझिए। आप पूछ सकते हैं इसको सिंपली are you married, ठीक, are you married आपने पूछ लिया। अब अगर आपसे कोई पूछे तो जवाब देने के तरीके देखिए। अगर आप मैरिड हैं तो आप ये बता सकते हैं कि आप कितने साल हो गए आपकी शादी को। आप बोलेंगे I have been married for, और फिर मान लीजिए ट्वेल्व ईयर्स या फिर टू ईयर्स, जो भी है उतना आप यहाँ लिख देंगे, मतलब बोल देंगे। और अगर आप मैरिड नहीं हैं, शादीशुदा नहीं हैं, तो बोलिए I am not married, simple. या फिर आप बोल सकते हैं I am single, मतलब मैं अविवाहित हूँ, I am single. यहाँ पर ये देखिए आप I am divorced, अगर आपका डिवोर्स हो चुका है तो आप ये वाला यूज़ करेंगे। I have a boyfriend और गर्लफ्रेंड, और अगर आपकी सगाई हो गई है तो आप बोलेंगे I have a fiancé. I am getting married in, अब ये आप यूज़ करेंगे अगर आपकी शादी होने वाली है, किसी ने पूछ लिया are you married, तो आप सिंपली बताइए उसे I am getting married in, मान लीजिए मार्च, मेरी मार्च में शादी है या मैं मार्च में शादी कर रही हूँ। I am getting married in twenty twenty two, मैं दो हज़ार बाईस में शादी कर रही हूँ। या फिर आप मंथ का नाम ले सकते हैं, या फिर आप ड्यूरेशन बता सकते हैं कि कितना अंतराल है। I am getting married in two months, clear कि दो महीने में मेरी शादी है। अगला सवाल, आप कहाँ से हैं? ये सवाल आपसे अक्सर पूछा जाता है। इसको अगर पूछना है तो बोलिए where are you from, simple याद कर लीजिए वेयर are you from. किसी से पूछना है, जवाब देना है तो आप तीन तरीके में दे सकते हैं। एक तो आप ऐसे ही बोल दीजिए I am from और फिर उस जगह का नाम, I am from India. अगर आप बोलते हैं इसका मतलब है कि आपसे किसी बाहर की कंट्री वाले ने पूछा, तब आप बोलेंगे I am from India. अगर इंडिया से ही कोई पूछ रहा है तो आप शहर का नाम बताएंगे, I am from Prayagraj और I am from Delhi, जहाँ से भी आप हैं। वैसे कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बता दीजिए आप कहाँ से, इससे मुझे पता चल जाएगा कि मैं कितने लोगों की मदद कर पा रही हूँ और कहाँ कहाँ मेरी वीडियोस देखी जा रही हैं। बहुत ही अच्छा होगा, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए कि आप कहाँ से हैं। I come from, ऐसे भी आप बता सकते हैं, I am from फिर उस प्लेस का नाम, या फिर I come from, इसका भी मतलब यही होता है कि जैसे मैं बोलूँ I come from Prayagraj, मतलब मैं प्रयागराज से हूँ।
ये भी आप बोल सकते हैं I grew up in Prayagraj, मतलब मैं प्रयागराज में पली बड़ी हूँ, मैं प्रयागराज में बड़ी हुई हूँ। तो ये भी आपका वही हो गया ना कि जहाँ आपने जन्म लिया, जहाँ आप बड़े हुए, वो सेंस। तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन, तुम कहाँ रहते हो, ये पूछना है, क्या बोलेंगे आप? Where do you live, where do you live. आपसे कोई पूछे तो जवाब दीजिए आप I live in, और फिर आप सिटी का नाम बोल सकते हैं, I live in Chandigarh, जैसे कि मैं बोलती हूँ I live in Chandigarh. या फिर मान लीजिए आपके साथ कोई बात करे और पूछता है वेयर do you live, तो आसपास आप रहते हैं तो आप दिखा के बोल सकते हैं, देखिए यहाँ पे I live in those apartments, मैं उन अपार्टमेंट्स में रहता हूँ। या फिर आप ये बोल सकते हैं I live in my parents house, अगर सेंस ये है कि कहाँ रहते हो, किसके साथ रहते हो, I live in my parents house. अगला है आप इस तरीके से बोल सकते हैं I live at, और फिर अपना एड्रेस दे दें। अगर आपको एड्रेस देना है तो एट का यूज़ करेंगे और फिर आप अपना एड्रेस दे देंगे। आपके कोई बच्चे हैं, अगर ये सवाल कोई करे तो वो ऐसे पूछेगा आपसे, do you have any children, do you have any children. इसका जवाब देखिए आप कैसे दे सकते हैं, I have, अगर मान लीजिए आप नंबर बताते हैं, मेरे दो बच्चे हैं, तीन बच्चे हैं, पांच बच्चे हैं, I have two children, three children, five children, आप नंबर यूज़ करेंगे। अगर आपके एक ही बच्चा है तो आप बोलिए I have one child, ठीक। I have a daughter और सन, अगर आप बताते हैं कि मेरी एक बेटी है या मेरा एक बेटा है तो आप ये यूज़ करें। अब देखिए I have, यहाँ पे आपको कुछ यूज़ करना है और फिर आगे डॉटर्स एंड फिर नंबर फिर सन्स। अगर आपको ये बताना है, मान लीजिए कि मेरे दो बेटे और दो बेटियां हैं, तो आप बोल सकते हैं I have two daughters and two sons और two sons and two daughters, जो भी आप यूज़ करें। एक बात का ध्यान रखिए, अगर इसमें से कहीं पर आप एक बोलते हैं तो ये एस आप नहीं यूज़ करेंगे, ठीक है, जो भी होगा नंबर। मान लीजिए I have two daughters and one son, okay. No I do not have any children, ये आप तब बोलेंगे जब बच्चे नहीं हैं, आपको बोलना है no I do not have any children और I don't have any children, मेरे कोई बच्चे नहीं है। अगला सवाल है समय क्या हुआ है। ये तो एक ऐसा क्वेश्चन है जो स्ट्रेंजर्स भी आपसे पूछ लेते हैं। कैसे पूछेंगे वो, what time is it. इसके जवाब देखिए, it is nine o'clock, दस बज रहे हैं, ग्यारह बज रहे हैं, नौ बज रहे हैं, तो ओ क्लॉक का यूज़ करेंगे आप। It is nine o'clock, ten o'clock, eleven o'clock. It is half past eight, इसका मतलब हो गया साढ़े आठ, तो अगर साढ़े मतलब आधे घंटे और हैं तो आप हाफ पास्ट का यूज़ करेंगे। It is a quarter to five, इसका मतलब है अब यहाँ फाइव है ना, तो अ क्वार्टर टू फाइव का मतलब हो गया पौने पाँच। अगर यहाँ होता अ क्वार्टर टू सिक्स मतलब पौने छः, तो अ क्वार्टर टू यूज़ करेंगे आप, फिर वो नंबर, अगर पौने छः पौने पाँच जो भी बताना है। ये भी बता दूं कि अगर आप अ नहीं यूज़ करते तो भी सही है। It is नून, इसका मतलब है कि दोपहर के बारह बज रहे हैं, दोपहर के बारह बजे सीधे आप नून यूज़ कर सकते हैं, it is noon. It is midnight, ये रात का जो बारह बजता है उसके लिए मिड नाइट का यूज़ होता है। I am sorry I don't know, अगर आपको नहीं पता या आपके पास घड़ी नहीं है, फ़ोन नहीं है, तो आप सिंपली बोल दीजिए I am sorry I don't know, माफ़ कीजिएगा मुझे नहीं पता।
आगे है मौसम कैसा है, ये भी अक्सर लोग पूछते हैं। कैसे पूछेंगे? How's the weather, how's the weather और व्हाट्स the weather like, ऐसे भी पूछा जाता है। अब इसमें जवाब देखिए, it's a beautiful day, बहुत ही खूबसूरत दिन है। It's raining, बारिश हो रही है तो। It's cold मतलब सर्दी है। It's sunny, it's sunny का मतलब हो गया कि धूप है। और इसी चीज़ को आप ऐसे बोल सकते हैं the sun is shining. और it's cold का मतलब सर्दी है का मतलब ये नहीं है जुकाम वाला सर्दी है, मतलब ठंडी है, मौसम ऐसा है। It's cloudy, इसका मतलब कि बादल छाए हुए हैं। It's hot and windy, इसका मतलब है कि गर्मी है और हवा बह रही है। क्लियर? अब अगला सवाल, आप कैसे हैं, ये तो बहुत ज़्यादा common है। How are you पूछा जाता है या फिर how do you do पूछा जाता है, वैसे common ये वाला है। ठीक है, अब जवाब में I am fine, this means everything is okay, मैं ठीक हूँ। I am wonderful, जब आप ये बोलते हैं इसका मतलब है, इसके बाद देखिए आप ये भी बोल सकते हैं thanks for asking, इसका मतलब है एवरीथिंग is great, सब बहुत अच्छा है, तब आप बोलेंगे I am wonderful. या फिर आप बोल सकते हैं not bad, not bad का मतलब वही है I am fine, this means everything is okay, या फिर सिंपली आप बोल सकते हैं I am okay. Clear? तो इतने जवाब आपने समझ लिए। एक चीज़ और बता दूं आपको, after you answer the question it is polite to ask the speaker the same question. अगर आपसे कोई how are you पूछे तो जवाब देने के बाद ये पोलाइट वे है, विनम्र विनम्र तरीका है कि आप उससे भी वही सवाल दोहराएं, उसका भी हालचाल पूछें। तो आप क्या बोलेंगे? I am fine, how are you, और I am wonderful, how are you, not bad, how are you, और देखिए I am okay, how do you do. Clear? तो इसकी जगह आप how about you ऐसे भी बोल सकते हैं। अब अगला सवाल है आपका दिन कैसा था। जब आप कहीं से आते हैं आपका दिन कैसा था पूछते हैं, तो इसके लिए पूछा जाएगा how was your day. जवाब कैसे दिया जाएगा? I have had a busy day. अगर अच्छा दिन था तो आप बोल सकते हो it was wonderful, वैसे भी ठीक है। और मान लीजिए कि आप बहुत बिजी थे तो आप बोलेंगे I have had a busy day, या फिर it has been a difficult day, बहुत ही कठिन रहा, आप बहुत परेशान हो तो आप बोलोगे it has been a difficult day. यहाँ भी आप पलट कर सवाल पूछ सकते हैं और आप बोल सकते हैं how have you been, I have had a busy day, how have you been, it has been a difficult day, how was your day, और तुम्हारा दिन कैसा था। और how have you been मतलब तुम्हारा दिन, तुम कैसे रहे पूरे दिन। क्लियर? तुम अंग्रेजी क्यों पढ़ रहे हो, ये भी सवाल पूछ सकता है आपसे कोई। अगर आप english सीख रहे हैं तो क्या पूछेगा वो, why are you learning English. जवाब में देखिए सबसे बड़ा जवाब तो यही है, to get a better job. ज़्यादातर लोग इसीलिए english बोलना सीखते हैं, to get a better job मतलब अच्छी जॉब पाने के लिए। I love English, अगर आपको वो नहीं बताना तो आप बोलिए I love English, मुझे english बहुत पसंद है। I love learning new languages, मुझे नई भाषाएं सीखना बहुत पसंद है।
I want to travel, मैं ट्रैवल करना चाहता हूँ, यात्रा करना चाहता हूँ, या सिंपली आप बोल दीजिए to travel. Why are you learning English? To travel, यात्रा करने के लिए। I am learning English for work, मैं काम के लिए english सीखना चाहता हूँ या सीख रहा हूँ। फॉर वर्क, आप सिंपली ये भी बोल सकते हो for work. I want to live in, मान लीजिए आप किसी बाहर की कंट्री में रहना चाहते हैं जहाँ english बोली जाती है, मान लीजिए आप कहते हैं I want to live in America, I want to live in Chicago और समवेयर, ठीक है। आगे है आपका, आपने अंग्रेजी का अध्ययन कहाँ किया? आपकी english अच्छी है तो आपसे कोई पूछता है आपने कहाँ अध्ययन किया, वो क्या पूछेगा, where did you study English. तो आप जवाब क्या दे सकते हैं, I studied English at the university. I studied English at the university. I learned on the internet, मैंने इंटरनेट पर सीखा। My mother taught me, मेरी माँ ने मुझे सिखाया। My friend taught me, मेरे फ्रेंड ने मुझे सिखाया। I taught myself, मैंने खुद से सीखा। अगर आपको कहना है मैंने खुद से english बोलना सीखा है तो आप बोलिए I taught myself. I learned at home, मैंने घर पर सीखा। I watched movies, मतलब मैंने मूवीज़ देखी और उससे सीखा। सेंस ये है। तो गाइज आपको ये questions कैसे लगे और साथ ही साथ आप कौन कौन से आंसर्स चूज़ करने वाले हैं जो आपके हिसाब से आपके लिए बने हुए थे, वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएगा। वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिएगा सभी के साथ। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक भी कर दें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हर दिन जो नई वीडियो आती है उसकी नोटिफिकेशन आपको उसी समय मिले और आप सबसे पहले मेरी वीडियो को देख पाएँ। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।